सभी भैया बहन को दीदी का प्रणाम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा अष्टम की पाठ्य पुस्तिका से पाठ सोलह, पानी की कहानी। हम इसका पूर्व में भी अध्ययन कर चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे भाग दो। हमने पूर्व में पढ़ा था कि पानी की जो उत्पत्ति हुई, कैसे हुई और पानी का जीवन कैसे शुरू हुआ। हमने जाना था कि पानी एक हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रासायनिक क्रिया से उत्पन्न हुआ। कहा जाता है कि सौर मंडल में से एक उल्का पिंड पृथ्वी पर टकराती है और उसके टुकड़े टुकड़े हो जाने के बाद में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रासायनिक क्रिया के कारण पानी उत्पन्न हुआ और सबसे पहले जो पानी का जीवन शुरू हुआ वो बर्फ़ से शुरू हुआ। अब हम विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। मैं कई मास समुद्र में इधर उधर घूमती रही। फिर एक दिन गर्म धारा से भेंट हो गई। धारा के जलते अस्तित्व को ठंडक पहुँचाने के लिए हमने उसकी गर्मी सोखनी प्रारंभ कर दी और इसके फलस्वरूप में पिघल पड़ी और पानी बनकर समुद्र में मिल गई। अर्थात के कि जब वो होश की बूंद इधर से उधर कहीं घूम रही थी तो उसकी जो कहीं पर गर्म पानी की जो धारा बह रही थी वो उससे उसकी भेंट हो गई, अर्थात मिलन हो गया। तो वो उस धारा के जलते अस्तित्व को मतलब कि जो धारा, जो गर्म धारा जो बह रही थी, उसको ठंडक पहुँचाने के लिए उसने उसकी गर्मी को सोखना प्रारंभ कर दिया, अर्थात कि वो भाप के रूप में परिवर्तित होने लगी और वो फलस्वरूप वो अपने अस्तित्व में से खो बैठी, अर्थात वो पानी बनने लगी और पानी बन कर के वो समुद्र में मिल गई। समुद्र का भाग मैंने जो दृश्य देखा, समुद्र का भाग बनकर मैंने जो दृश्य देखा वो वर्णातीत है। मैं अभी तक समझती थी कि समुद्र में केवल मेरे बंधु बांधवों का ही राज्य है, परंतु अब ज्ञात हुआ कि समुद्र में चहल पहल वास्तव में दूसरे ही जीवों की है और उसमें निरा नमक भरा है, अर्थात कि बहुत अत्यधिक मात्रा में नमक भरा हुआ है। समुद्र का पानी खारा होता है। पहले पहल समुद्र का खारापन मुझे बिल्कुल भी नहीं भाया। जी मचलाने लगा, पैर पर धीरे धीरे सब हो सहन हो चला। अर्थात कि जब उसकी आदत हमें पड़ गई तो हम इसको भी अब वो सामान्य जीवन की तरह ही हम उसको भी वैसे ही प्रयोग में लेने लगे।
एक दिन मेरे जी में आया कि मैं समुद्र के ऊपर तो बहुत घूम चुकी हूँ, भीतर चलकर भी देखना चाहिए कि क्या है। इस कार्य के लिए मैंने मैंने गहरे जाना प्रारंभ कर दिया, अर्थात कि मैं अब अंदर से और अंदर की ओर जाने लगी। मार्ग में मैंने विचित्र विचित्र जीव देखे। मैंने अत्यंत धीरे धीरे रेंगने वाले गोंगे, जालीदार मछलियाँ, कई कई मन भर भारी कछुए और हाथों वाली मछलियाँ देखी। एक मछली ऐसी देखी जो मनुष्य से कई गुना लंबी थी। उसके आठ हाथ थे, वह इन हाथों से अपने शिकार को जकड़ लेती थी। जब समुद्र की उसकी बूंद जब समुद्र के अंदर गई तो वहाँ पर उसने अनेक प्रकार की खोजबीन शुरू कर दी। उसने कहा कि मैं बाहरी जीवन तो मैंने बहुत जी लिया, मैंने बाहर के जो जीव जंतु हैं, जो यहाँ की पृथ्वी, उसमें तो मैंने देख लिया है। अब मुझे अंदर चलकर भी अर्थात समुद्र की गहराई में जाकर भी उसके बारे में जानना चाहिए। जब उसकी बूंद समुद्र के अंदर जाती है तो वो देखती है कि वहाँ पर अनेक प्रकार के जीव जंतु ऐसे हैं जो उसने पहले कभी नहीं देखे थे। उन सबको देख करके वो आश्चर्यचकित भी हो रही थी कि ऐसे भी कोई जीव होते हैं। मैं और गहराई की खोज में किनारों से दूर गई तो मैंने एक ऐसी वस्तु देखी कि मैं चौंक पड़ी। अब तक समुद्र में अंधेरा था, सूर्य का प्रकाश कुछ ही भीतर तक पहुँच पाता था और बल लगाकर देखने के कारण मेरे नेत्र दुखने लगे थे। मैं सोच रही थी कि यहाँ पर जीवों को कैसे दिखाई पड़ता होगा कि सामने ऐसा जीव दिखाई पड़ा मानो कोई लालटेन लिए घूम रहा हो। यह एक अत्यंत सुंदर मछली थी। इसके शरीर से एक प्रकार की चमक निकलती थी जो इसे मार्ग दिखलाती थी। इसका प्रकाश देखकर कितनी छोटी छोटी अनजान, मतलब कि बिल्कुल छोटी छोटी जो मछलियाँ थी वो इसके पास आ जाती थी और ये जब भूखी होती तो पेट भर उनका भोजन करती थी। विचित्र है, जब मैं और नीचे समुद्र की गहरी तह में पहुँची तो देखा कि वहाँ भी जंगल है। छोटे ठिगने मोटे पत्ते वाले पेड़ बहुत आयात से उगे हुए हैं। वहाँ पर पहाड़ियाँ हैं, घाटियाँ हैं। इन पहाड़ियों की गुफाओं में नाना प्रकार के जीव रहते हैं जो निपट अंधे तथा महा आलसी हैं। यह सब देखने के बाद मुझे कई वर्ष लगे। जी में आया कि ऊपर लौट चले, परंतु प्रयत्न करने पर जान पड़ा कि यह असंभव है। मेरे ऊपर पानी की कोई तीन मील मोटी तह थी, अर्थात की परत थी। तह यानी परत। मैं भूमि में घुसकर जान बचाने की चेष्टा करने लगी। चेष्टा यानी जरूरत करने लगी।
इच्छा। यह मेरे लिए कोई नई बात न थी। करोड़ों जलकण इसी भांति अपना जान बचाने, बचाते हैं और समुद्र का जल नीचे धंसता जाता है, अर्थात के नीचे की ओर घुसता चला जाता है। मैं अपने दूसरे भाइयों के पीछे पीछे चट्टान में घुस गई। कई वर्षों में कई मील मोटी चट्टान में घुसकर हम पृथ्वी के भीतर एक खोखले स्थान में निकले और एक स्थान पर इकट्ठा होकर हम लोगों ने सोचा कि क्या करना चाहिए। कुछ की सम्मति में वहाँ पड़ा रहना ठीक था, परंतु हम में से कुछ उत्साही युवा भी थे। वे एक स्वर में बोले, हम खोज करेंगे, पृथ्वी के हृदय में घूम घूम कर देखेंगे कि भीतर क्या छिपा हुआ था। अर्थात जो होश की बूंद थी वो इधर उधर घूमने के बाद में एक चट्टान में घुस गई, अर्थात चट्टान के पास में चली गई। वहाँ पर उसे उसके बहुत सारे और दोस्त भी मिले और हम सबने आपस में सलाह मशवरा करना एक तय सोचा है कि हम किस प्रकार से अब आगे की क्या रूपरेखा करनी चाहिए। कुछ ने तो कहा कि हम यहीं पर रहते हैं, कुछ ने बोला कि हम खोज करेंगे। अर्थात तो जो नव जिनके अंदर कुछ जानने की जिज्ञासा थी उन्होंने तो बोला कि हम खोज करेंगे और इसी बात को लेकर के वो खोज करने के लिए निकल पड़े। हम घूम घूम कर देखेंगे कि अंदर क्या है और इसमें हम और क्या क्या जानकारी हम प्राप्त कर सकते हैं। अब हम शोर मचाते हुए आगे बढ़े तो एक ऐसे स्थान पर पहुँचे जहाँ ठोस वस्तु का नाम भी न था। बड़ी बड़ी चट्टानें लाल पीली पड़ी थी और नाना प्रकार की धातुएँ इधर उधर बहने को उतावली हो रही थी। इसी स्थान के आसपास एक दुर्घटना होते होते बची। हम लोग अपनी इस खोज से इतने प्रसन्न थे कि अंधाधुंध बिना मार्ग देखे बढ़े थे। अंधाधुंध यानी बिना अंधों की तरह बिना किसी चीज़ के एक धुन में होकर के आगे की जानकारी प्राप्त नहीं करके कि क्या है क्या नहीं है, हम बिना देखे उसी कार्य को करने के लिए बढ़े जा रहे हैं। इससे अचानक एक ऐसी जगह जा पहुँचे जहाँ तापक्रम बहुत ऊँचा था, मतलब कि अत्यधिक गर्म था। यह हमारे लिए असहाय था। हमारे अगुआ कांपे और देखते देखते उनका शरीर ओजन और हाइड्रोजन में यानी कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में विभाजित हो गया, अर्थात बदल गया। इस दुर्घटना से मेरे कान खड़े हो गए। मैं अपने और बुद्धिमान साथियों के साथ एक और निकल भागी। अब हम लोग अब एक ऐसे स्थान पर पहुँचे जहाँ पृथ्वी का गर्भ रह रह कर हिल रहा था। एक बड़े जोर का धड़ाका हुआ। हम बड़ी तेजी से बाहर की ओर फेंक दिए गए। हम ऊँचे आकाश में उड़ चले। इस दुर्घटना से हम चौंक पड़े। पीछे देखने से।
ज्ञात हुआ कि पृथ्वी फट गई है और उसमें से धुआँ, रेत, पिघली धातु और लपटें निकल रही है। ये दृश्य बड़ा ही शानदार था और इसे देखने की हमें बार बार इच्छा होने लगी। मैं समझ गया, तुम ज्वालामुखी की बात कर रहे हो। हाँ, ज्वालामुखी विस्फोट जब होता है तो उसके अंदर अनेक प्रकार के खनिज निकलते हैं, अनेक प्रकार के रासायनिक पदार्थ निकलते हैं। हाँ, तुम लोग उसे ज्वालामुखी कहते हो। अब जब हम ऊपर पहुँचे तो हमें एक और भाप का बड़ा दल मिला। हम गरज कर आपस में मिले और आगे बढ़े। पुरानी सहेली आंधी के भी यहाँ हमें दर्शन हुए। वह हमें पीठ पर लादे कभी इधर ले जाती तो कभी उधर। वह दिन बड़े आनंद के थे। हम आकाश में स्वच्छंद किलोले करते फिरते थे। बहुत से भाप जल कणों को मिलने के कारण हम भारी हो चले थे और नीचे झुक आए और एक दिन बूंद बनकर नीचे कूद पड़े। मैं एक पहाड़ पर गिरी और अपने साथियों के साथ मैली कुचैली होकर एक और बहा चली। अर्थात कि जब वो नीचे गिरी तो वहाँ पर धूल मिट्टी लगने के कारण वो वो मैली हो गई, अर्थात गंदी हो गई। पहाड़ों में एक पत्थर से दूसरे पत्थर पर कूदने और किलकारी मारने में जो आनंद आया वो भूला नहीं जा सकता। हम एक बार बड़ी ऊँची शिखर पर से, शिखर यानी चोटी पर से कूदे और नीचे एक चट्टान पर गिरे। बेचारा पत्थर हमारे प्रहार से टूट टूट कर खंड खंड हो गया, अर्थात टुकड़े टुकड़े में परिवर्तित हो गया। यह जो तुम इतनी रेत देखते हो, पत्थरों को चबा चबा कर हम ही बनाते हैं। जिस समय हम मौज में आते हैं तो कठोर से कठोर वस्तु हमारा प्रहार यानी कि वार, हमला सहन नहीं कर सकती। अपनी विजय से उन्मत्त होकर हम लोग इधर उधर बिखर गए। मेरी इच्छा बहुत दिनों से समतल यानी प्लेन, समतल भूमि देखने की थी, इसलिए मैं एक छोटी सी धारा में मिल गई। सरिता के वे दिवस यानी दिन बड़े मज़े के थे। हम कभी भूमि को काटते, कभी पेड़ों को खोखला कर उन्हें गिरा देते। बहते बहते मैं एक दिन नगर के पास पहुँची। मैंने देखा कि नदी के तट पर एक ऊँची मीनार में से कुछ काली काली हवा निकल रही है। मैं उत्सुक हूँ उसे देखने को क्या बढ़ी कि मैं अपने हाथों दुर्भाग्य को न्योता दे दिया, अर्थात कि उसके बुरे दिन शुरू हो गए। जो ही मैं उसके पास पहुँची, अपने और साथियों के साथ एक मोटे नल में खींच ली गई। कई दिनों तक मैं नल नल घूमती फिरी। मैं प्रतिक्षण उसमें से निकल भागने की चेष्टा में लगी रहती थी। भाग्य मेरे साथ था। बस एक दिन।
रात के समय मैं इस ऐसे स्थान पर पहुँची जहाँ नल टूटा हुआ था। मैं तुरंत उसमें होकर निकलकर भागी और पृथ्वी में समा गई। अंदर ही अंदर घूमते घूमते इस बेर के पेड़ के पास पहुँची। वह रुकी, सूर्य निकल आए थे। बस मैंने कहा, हाँ, मैं अब तुम्हारे पास नहीं ठहर सकती, सूर्य निकल आए हैं, तुम मुझे रोक कर नहीं रख सकते। वह होश की बूंद धीरे धीरे घटी और आंखों से ओझल हो गई, अर्थात भाप बनकर होश की बूंद आसमान में चली गई, अर्थात उड़ गई। सभी भैया बहन को दीदी का प्रणाम। हमारा पाठ यहीं समाप्त होता है। अब हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। लेखक को होश की बूंद कहाँ मिली? लेखक को बेर की झाड़ी पर होश की बूंद मिली। जब लेखक झाड़ी के नीचे से गुजर रहा था तो होश की बूंद उसकी कलाई पर गिरी और सरक कर हथेली पर आ गई। प्रश्न नंबर दो, होश की बूंद क्रोध और घृणा से क्यों कांप उठी? उत्तर, पेड़ों द्वारा जल की बूंदों को बलपूर्वक धरती के भूगर्भ से खींच लाना व उनको खा जाना, अर्थात पौधे जमीन से जल प्राप्त कर स्वयं के लिए पानी का प्रबंध करते हैं। वह कुछ को पृथ्वी के भूगर्भ से बाहर निकालकर पृथ्वी पर होश के रूप में ले आते हैं, जिसे याद करते ही बूंद क्रोध व घृणा से कांपने लगती है। प्रश्न नंबर तीन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को पानी ने अपना पूर्वज या पुरखा क्यों कहा? उत्तर, जब ब्रह्मांड में पृथ्वी व उसके साथी ग्रहों का उद्भव भी नहीं हुआ था, तब ब्रह्मांड में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन दो गैसें सूर्यमंडल में लपटों के रूप में विद्यमान थी। किसी उल्कापिंड के सूर्य से टकराने से सूर्य के टुकड़े टुकड़े हो गए। उन्हीं टुकड़ों में से एक टुकड़ा पृथ्वी के रूप में उत्पन्न हुआ और इसी ग्रह में ऑक्सीजन व हाइड्रोजन के बीच रासायनिक क्रिया हुई और इस कारण से पानी ने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अपना पूर्वज या पुरखा कहा। क्वेश्चन नंबर चार, पानी की कहानी के आधार पर पानी के जन्म और जीवन यात्रा का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए।
पानी का जन्म हाइड्रोजन व ऑक्सीजन के बीच रासायनिक प्रक्रिया द्वारा होता है। ये दोनों आपस में मिलकर अपना अस्तित्व समाप्त कर जल के रूप में विद्यमान हो जाते हैं। सर्वप्रथम बूंद भाप के रूप में पृथ्वी के वातावरण में इर्द गिर्द घूमती रहती है। तत्पश्चात ठोस बर्फ के रूप में विद्यमान हो जाती है। समुद्र से होती हुई वह गर्म धारा से मिलकर ठोस रूप को त्याग कर जल का रूप धारण कर लेती है। प्रश्न नंबर पाँच, कहानी के अंत और आरंभ के हिस्से को स्वयं पढ़कर देखिए और बताइए कि होश की बूंद लेखक को आप बीती सुनाते हुए किसकी प्रतीक्षा कर रही थी? तो होश की बूंद सूर्य उदय की प्रतीक्षा कर रही थी। सभी भैया बहन को दीदी का पुनः प्रणाम, धन्यवाद। आज हम प्रश्न उत्तर और पाठ सोलह यहीं समाप्त होता है।